Hello friends, this is Rohit Gupta, welcome to my channel Crack Competitions. आज हम बात करने वाले एक नई रिक्रूटमेंट की, जो कि Maharashtra State Electricity Transmission Company Limited में इसकी वैकेंसी निकली हुई है। assistant engineer की पोस्ट पर वैकेंसी है, 223 पदों पर भर्ती है। हम बात करेंगे ए टू जेड इस वैकेंसी के बारे में डिटेल में, क्या एलिजिबिलिटी है, क्या क्वालिफिकेशन है, कितनी नंबर ऑफ पोस्ट है, हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं इस बात के ऊपर। और फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो ताकि आपको ऐसी latest government job notifications, offline jobs भी कवर करता है हमारा चैनल और online jobs भी कवर करता है। तो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना, ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारा चैनल सपोर्ट हो सके और ग्रो हो सके और आपके लिए ऐसी अच्छी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम लाता रहे। ना हम बात करेंगे डिटेल में, जो कि Maharashtra State Electricity Transmission Company Private Limited में ये आपकी वैकेंसी है। इसका फर्स्ट ऑफ ऑल हम ओवरव्यू कर लेते हैं, जैसे कि Maharashtra State Electricity Transmission Company Limited में आपकी वैकेंसी है। assistant engineer की पोस्ट पर ये वैकेंसी है। एडवर्टीजमेंट नंबर की हम बात करें तो ज़ीरो चार दो हज़ार बाईस। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की हम बात करें तो 223 पदों पर ये भर्ती निकलने निकलेगी, जिसकी एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं 4 मई 2022 से। आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। आपको online माध्यम से इसके अप्लाई करना पड़ेगा और आपके पास Domicile सर्टिफिकेट होना चाहिए महाराष्ट्र का। तो आप ऑलमोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट जो भी हैं महाराष्ट्र के ही आप इस पहले पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। online आवेदन देने हैं, ये वेबसाइट दे रखी है, आप इस पर जितनी भी डिटेल आपको रिसर्च करना है तो आप इस वेबसाइट से कर सकते हो। अगर फिर भी कोई क्वेरी हो तो आप हमारे को मैसेज कर सकते हो whatsapp group पे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। Start Date की हम बात करें तो आवेदन कब से ऑलरेडी स्टार्टेड है, 4 मई 2022 से आप आवेदन दे सकते हो online. लास्ट डेट की हम बात करें तो 24 मई 2022, आपको 20 दिन का ही समय मिलेगा। एग्ज़ाम डेट की हम बात करें, जो online एग्जामिनेशन कंडक्ट कराएगा जून जुलाई के मंथ में आपका ये पेपर भी कंडक्ट कराया जाएगा। और हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की, तो आपको जो भी कैंडिडेट हैं ओपन कैंडिडेट सात सात सौ रुपये की फ़ीस पेमेंट करनी पड़ेगी, मतलब जनरल कैंडिडेट। और अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको तीन सौ पचास रुपये देनी पड़ेगी। अगर आप फिजिकल कैंडिडेट हैंडीकैप पर्सन हो तो आपको कोई फ़ीस पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी, नील दे रखा है। पेमेंट मोड आपको online होगा, आपको अप्लाई भी online ही करना पड़ेगा। और एज लिमिट की हम बात करते हैं तो मिनिमम जो एज लिमिट मांगी है अड़तीस साल मांगी गई है। जितने भी कैंडिडेट हैं सबके लिए, मतलब मैक्सिमम एज जो लिमिट मांगी है अड़तीस साल मांगी है। मिनिमम अठारह मांगी जाती है और मैक्सिमम इसमें मांगी है जितने भी कैंडिडेट है अड़तीस। और रिजर्व जो कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसको मैक्सिमम फोर्टी थ्री ईयर्स मांगी गई है। और अगर आप और रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। नंबर ऑफ पोस्ट की हम बात कर लेते हैं। assistant engineer की पोस्ट है, 170 नंबर ऑफ पोस्ट देखने को मिलेंगे आपको। assistant engineer टेली कम्युनिकेशन की पोस्ट है 25, assistant engineer सिविल की आपको 28 पोस्ट है। टोटल पोस्ट की हम बात करें तो 223 पदों पर ये वैकेंसी है कुल। और जैसा कि आप चेक कर सकते हो, हम क्वालिफिकेशंस के बारे में बात करें तो assistant engineer ट्रांसमिशन की तो बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपके पास इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में या टेक्नोलॉजी में।
टेलीकम्युनिकेशन की पोस्ट की हम बात करें तो इसमें आपको एक बैचलर डिग्री मांगी है इंजीनियरिंग में किसी भी इस स्ट्रीम से, जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स हो या टेलीकम्युनिकेशन हो। अगर नहीं है तो आपके पास बीटेक होनी चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स या टेलीकम्युनिकेशन से, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो। असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की हम बात करें तो आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में, नहीं है तो टेक्नोलॉजी में होनी चाहिए। तो आपका रिटन एग्जामिनेशन के बेस पे आपका सिलेक्शन वगैरह होगा। अगर आपका फिर भी इस पोस्ट रिलेटेड या फिर नोटिफिकेशन रिलेटेड आपको कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे को मैसेज कर सकते हो whatsapp group है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो ताकि हर एक पीपल्स तक हमारा चैनल पहुँच सके और लोगों की सहायता हो सके हमारे द्वारा। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर आपको पसंद आई तो, और शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching this video.